Hello everyone, welcome back to shape up your life. Millets को लेकर हम सभी धीरे धीरे अवेयर हो रहे हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। जो लोग अभी भी पूछ रहे थे कि मिलेट क्या होता है, तो राइस और वीट की तरह ही ये भी एक ग्रेन है, जिसे मोटा अनाज भी कहते हैं। हमारे पूर्वज यही अनाज खाया करते थे, इसीलिए वो इतने हेल्दी रहते थे। राइस और वीट बुरा नहीं है, लेकिन मैं बस इतना कहूँगी ये उससे काफ़ी अच्छा है। ये बहुत स्लोली ग्लूकोज रिलीज़ करता है, जिसकी वजह से बहुत सी बीमारियाँ क्योर हो जाती हैं। डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बहुत बढ़िया है, वेट लॉस में काफ़ी हेल्प करता है। मेरे ख्याल से एटलीस्ट दिन में एक मील हमें मिलेट लेना चाहिए। कुछ महीनों से मैंने राइस और वीट को रिप्लेस किया है and I am feeling very light. कुछ ना कुछ नया मैं millets के साथ ट्राई कर रही हूँ और आपकी रिक्वेस्ट पे मैं वीक के छः दिनों के लिए छः रेसिपीज़ लेकर आई हूँ, जिन्हें आप ब्रेकफास्ट में या लंच में या फिर डिनर में भी ले सकते हैं। पहली रेसिपी शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि इसे बनाना बहुत इजी होता है। आजकल ये ग्रोसरी स्टोर पर भी मिलने लगा है, लेकिन ऑनलाइन तो बहुत इजीली आपको मिल जाएगा। कोई भी आप जब मिलेट बाय करते हैं तो अनपॉलिश्ड बाय कीजिए। मैं बार्नयार्ड, फॉक्सटेल, लिटिल और कुडो मिलेट यूज़ कर रही हूँ। अभी तक मैंने ब्राउन टॉप मिलेट कंज्यूम करना शुरू नहीं किया, जल्दी ही मैं उसे भी अपनी डाइट में शामिल करूँगी। अगर मैं आटे की बात करूँ तो मैं रागी का आटा और जौ का आटा ही ज़्यादा कंज्यूम करती हूँ। किसी भी मिलेट को बनाने से पहले कम से कम भी आठ से दस घंटे आपको उनको सोक करके रखना है। millets को ज़्यादा वॉश नहीं करते, सिर्फ एक बार वॉश कीजिए। बहुत अगर आपको डस्टी लगे तो आप दो बार वॉश कर सकते हैं। उसके अलावा उसे जिस पानी में आप सोक करें उसी पानी में उसे कुक करना है। अगर एक कप मिलेट है तो ढाई कप उसमें पानी जाएगा, तो उसके हिसाब से ही आप उसे सोक कीजिए ताकि उस पानी को फेंकना ना पड़े। बस उसी पानी में आप उसे सिंपली बॉयल कीजिए, जैसे आप राइस को बॉयल करते हैं। तो राइस की जगह दाल के साथ या किसी भी सब्ज़ी के साथ आप मिलेट को खाइए। दाल या सब्ज़ी के साथ लिटिल मिलेट या फिर बार्नयार्ड मिलेट ही मुझे ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। फॉक्सटेल मिलेट या फिर कोडो मिलेट, उनका मैं इस्तेमाल बाकी दूसरी रेसिपीज़ के लिए करती हूँ। तो चलिए आज की पहली रेसिपी भी हम बार्नयार्ड मिलेट के साथ ही बनाएंगे, जिसे वॉश करने के बाद पूरी रात मैंने दो कप पानी डाल के सोक कर दिया था। तो यानी कि एक कप बार्नयार्ड मिलेट तो दो कप उसमें पानी डाला था। पॉरेज बनाएंगे, जिसके लिए पहले पानी में मिलेट को हम बॉयल करेंगे। जब पानी ऑलमोस्ट सूखने वाला हो जाए तब हम उसमें मिल्क डालेंगे। तो दूध का रेशो यहाँ पे मैंने कुछ मेयर करके दूध नहीं डाला है, सिंपली बस आप जितना थिक रखना चाहें, जितना थिन रखना चाहें उतना आप रख सकते हैं। तो दस से बारह मिनट लगेंगे इसे दूध में भी कुक होते हुए, बहुत सॉफ्ट हो जाएगा। उसके बाद इसमें फ्लेवर डाल दीजिए। थोड़ा सा मैंने इसमें वनीला एसेंस डाला है, जैगरी पाउडर डाला है, थोड़ा सा दालचीनी पाउडर डाला है, ज़रा सा मैंने इसमें हैंड ग्राइंडर चला दिया ताकि इसका टेक्सचर काफ़ी अच्छा हो जाए। और एक बात का हमेशा ख्याल रखिए, जब भी आप मिलेट को कुक करते हैं उसे कभी भी हाई फ्लेम पे कुक नहीं करना, उसे हमेशा मीडियम टू लो फ्लेम पे कुक कीजिएगा। तो बस इसे पोर कर लेना है आपने किसी भी बोल में। उसके बाद इसे गार्निश कर दीजिए ड्राई फ्रूट के साथ, फ्रूट्स के साथ। दस से पंद्रह मिनट में एक हेल्दी पॉरेज आपके पास रेडी हो जाता है। आराम से आप कंज्यूम कीजिए, चाहे तो ब्रेकफास्ट में, लंच में या फिर डिनर में।
राइस और दाल की इडली आपने बहुत बार खाई है, मैंने भी बहुत बार खाई है, लेकिन आज हम बनाएंगे millet idli. रेशियो यहाँ पे भी सेम ही रहेगा। वन फोर्थ कप यहाँ पे मैंने धुली उड़द की दाल ली है, जिसे मैंने वॉश करके सोक कर दिया है पानी में। साथ में एक चम्मच मैंने इसमें मेथी दाना भी डाला है। तो इडली बनाने के लिए मैं फॉक्सटेल मिलेट का इस्तेमाल कर रही हूँ, जिसे मैंने रात भर पानी में सोक कर दिया था। सुबह के वक्त दोनों चीज़ों को बारी बारी से हम ग्राइंड करेंगे, लेकिन ग्राइंड करने से पहले दो चम्मच पोहा, नॉर्मल जो पोहा होता है उसे मैंने पानी में सोक कर दिया, उसे भी हम इसमें ही ग्राइंड करेंगे। इडली बनाने के लिए कुछ भी डिफरेंट नहीं है, सेम ही मेथड हम फॉलो कर रहे हैं। जैसे हम राइस को पहले ग्राइंड कर लेते हैं, यहाँ पे हमने millets को पहले ग्राइंड कर लिया, तो बारीक इसका पेस्ट बना लीजिए। उसके बाद दाल और मेथी दाना दोनों को भी मैंने एक साथ ग्राइंड कर लिया और उसके बाद उसी में डाल दिया वो जो पोहा हमने सोक किया था, उसे भी ग्राइंड कर लेंगे। अब सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। तो सब चीज़ें तैयार हैं, लेकिन ये आपको भी पता है कि ये अभी भी इडली का बैटर रेडी नहीं हुआ है। अभी इसे हम फर्मेंट करने के लिए रखेंगे। तो बहुत गर्मी जब होती है तब तो आपके काउंटर टॉप पे ही ये छः से आठ घंटों में आराम से फर्मेंट हो जाता है, लेकिन आजकल जैसे वेदर थोड़ा सा ठंडा हो रहा है तो मैंने इसे लिड लगा के अच्छे से कवर करके अवन में रख दिया आठ से दस घंटे के लिए। उसके बाद ही हम इससे इडली बनाएंगे। और दस घंटों के बाद जब मैंने इसे चेक किया तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ये फर्मेंट हुआ है और इसकी इडली बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो चलिए इडली बनाने के लिए बैटर तो रेडी है। इसमें नमक डाल दीजिए, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाला है मैंने, हरा धनिया डाला है काट के। अब यहाँ पे अगर आप चाहें तो गाजर को ग्रेट करके डाल सकते हैं, लौकी ग्रेट करके डाल सकते हैं या फिर शिमला मिर्च डाल सकते हैं बहुत बारीक काट के। तो ये आपकी प्लेन इडली की बजाय वेजिटेबल इडली रेडी हो जाएगी। तो बस स्टीमर में पानी मैंने चढ़ा दिया है, बॉईल करने के लिए रख दिया है। फिर इडली मेकर को ग्रीस करके बैटर इसमें डाल देना है। पंद्रह मिनट बाद हम इडली निकाल लेंगे, लेकिन फ्लेम मीडियम टू लो ही होना चाहिए। बार बार लिड खोल के आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आप पंद्रह मिनट के बाद एक टूथपिक डाल के चेक कर सकते हैं, इडली आपको रेडी ही मिलेगी। थोड़ा सा इसको ठंडा होने दीजिए, स्पून को पानी में डिप कीजिए और सारी इडली निकाल लीजिए। और फॉक्सटेल मिलेट के साथ बनी इस बहुत ही हेल्दी इडली को एंजॉय कीजिए कोकोनट चटनी के साथ। अगर आपका इडली बैटर बहुत अच्छे से फर्मेंट हुआ है तो इडली बहुत ही स्पॉन्जी बनेगी और आप ज़्यादा क्वांटिटी में यानी कि बल्क में भी ये बैटर रेडी करके रख सकते हैं। तीन से चार दिन आराम से ये फ्रिज में चल जाता है।
अगर आपने क्विक रागी डोसा बनाना हो तो ये रेसिपी आपके बहुत काम आने वाली है। मैंने यहाँ पे एक कप के करीब लिया है रागी का आटा, उसमें डाले हैं तीन चम्मच दही, थोड़ा सा रॉक सॉल्ट, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर। बस पानी डाल के इसे अच्छे से फेंट लेना है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं और बहुत ज़्यादा रनी भी हमें ये बैटर नहीं चाहिए, थोड़ा सा मीडियम ही इसे रखिएगा। अब अगर आपको प्लेन डोसा खाना है तो तवे के ऊपर सीधा इसे फैलाइए, सेकिए और चटनी के साथ इंजॉय कीजिए। लेकिन हम इसकी फिलिंग भी बनाएंगे और इसे थोड़ा सा और हेल्दी बनाएंगे। तो फिलिंग के लिए कुछ सब्जियों को ऑलिव ऑयल में सौटे करेंगे। तो मैंने यहाँ पे प्याज लिया है, शिमला मिर्च ली है और साथ में थोड़ी सी पत्ता गोभी डाली है। सीजनिंग डाल देंगे जैसे कि नमक, ज़ीरा पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और साथ में थोड़े लंबे स्लाइसेस में काट के ही इसमें पनीर डाल देंगे। बस एक दो मिनट पका लीजिए और उतार लीजिए। और फटाफट से एक चटनी भी रेडी कीजिए जिसके लिए हरा धनिया लिया है, दही डाला है, नमक डाला है और काली मिर्च का पाउडर। चारों चीज़ों को ग्राइंड कर लीजिए, आपके पास एक चटनी फटाफट से रेडी हो जाती है। तो चलिए, चटनी आपके पास रेडी है, फिलिंग रेडी है और डोसा बैटर भी रेडी है। तो देर किस बात की, तवे पे थोड़ा सा ऑयल लगाइए और इसे फैला दीजिए। दोनों तरफ से पलट पलट के हमने बस सेक लेना है। बहुत क्रिस्पी बनते हैं ये डोसा। अगर आप इसे फटाफट गरम गरम इंजॉय करें तो खाने का स्वाद ही अलग होगा। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा, 10 मिनट में आप प्लेन डोसा रेडी कर सकते हैं। लेकिन अगर फिलिंग करना चाहें तो बस इस पे चटनी जो हमने बनाई है वो लगा देनी है, फिलिंग रख देनी है। वेट लॉस में भी आप दो डोसा आराम से खा सकते हैं। तो चलिए लिटिल मिलेट के साथ बनाते हैं millet Upma. तो प्रोसेस बिल्कुल सेम रहेगा, पानी में सोक कर देना है उसको रात भर और उसी पानी का यूज़ करेंगे हम उस मिलेट को बॉईल करने के लिए। मिलेट को बॉईल करते समय कभी भी मैं नमक ऐड नहीं करती हूँ, कहते हैं उसमें नमक ऐड नहीं करना चाहिए। थोड़ा सा देसी घी या कोई भी ऑयल आप इसमें डाल सकते हैं। और जब तक मिलेट बॉयल होंगे तब तक हम कुछ सब्जियां चॉप कर लेंगे। मैंने यहाँ पे प्याज चॉप कर लिया है, अदरक काटा है, हरी मिर्च काटी है, थोड़ी सी गाजर, थोड़ी सी शिमला मिर्च। तड़का लगाएंगे और उसके लिए ऑयल में सबसे पहले सरसों के कुछ दाने, साथ में कुछ कड़ी पत्ता और बाकी की सारी सब्जियां इसमें डाल देंगे, उनको सौटे कर लेंगे।
लिड लगा के सब्जियों को हल्का सा पकने दीजिए। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है, मैं हमेशा कहती हूँ सब्जियों को थोड़ा क्रंची ही खाइए। मिलेट को जब हम बॉयल करते हैं, जब उसका पानी पूरा सूख जाता है, उसके बाद भी 10 मिनट तक हमें उसे लिड लगा के रखना चाहिए, फ्लेम ऑफ करने के बाद भी। तभी वो अच्छे से कुक होते हैं, प्रॉपर सॉफ्ट होते हैं और आपको डाइजेशन में कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। तो बस जैसे नॉर्मल उपमा हम बनाते हैं सब्जियों के साथ, सेम वैसे ही बनाया है। सब्जियां कुक हो जाएं उसके बाद उसमें हमने वो मिलेट डाल दिए जो हमने बॉयल किए थे। तो बस इन्हें अच्छे से मिला लीजिए। अगर आप इसमें और भी कुछ मसाले वगैरह डालना चाहें तो डाल सकते हैं, जैसे कि गरम मसाला वगैरह। तो बस गार्निश कर दीजिए हरे धनिए के साथ और इन्जॉय कीजिए। कोडो मिलेट के साथ हम बनाएंगे millet tikki या millet कटलेट, कुछ भी आप कह सकते हैं। इसे भी मैंने रात भर पानी में सोक कर दिया था। तो मैंने एक कप ही यहाँ पे कोडो मिलेट लिए हैं और दो कप पानी में से सोक कर दिया था। तो बस इसे बॉयल कर लेंगे थोड़ा सा देसी घी डाल के। millet tikki की एक रेसिपी मैंने आपके साथ एक व्लॉग में भी शेयर की थी, लेकिन वो थोड़ी डिफरेंट तरह की थी। आज हम थोड़ी अलग बनाएंगे। आलू वगैरह की टिक्की मैं कभी खाती नहीं हूँ, तो आलू वगैरह हम इसमें ऐड भी नहीं करेंगे। तो सब्जियाँ ली हैं यहाँ पे मैंने गाजर और लौकी को ग्रेट कर लिया है। उसके अलावा मेरे पास ब्लैक बॉयल चने फ्रीज़ किए हुए पड़े थे, तो वो मैंने ले ली हैं, तो उसको पानी में सोक कर दिया। उसके बाद इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। millets यहाँ पे बॉयल हो चुके हैं, इन्हें लिड लगा के अभी थोड़ी देर के लिए साइड ही रख दीजिए। उसके बाद तड़का रेडी करेंगे। ऑयल में सबसे पहले सौंफ, अजवाइन और ज़ीरा डाला है। अदरक लहसुन डाला है कटा हुआ। साथ ही इसमें डाल देंगे प्याज कटा हुआ, थोड़ी सी हरी मिर्च कटी हुई। उसके साथ ही जो सब्जियां हमने ग्रेट की है जैसे कि गाजर और लौकी, वो इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद लिड लगा के इसे तीन से चार मिनट पकने दीजिए। उसके बाद इसमें हम डालेंगे जो हमने फ्रीज़ किए हुए चने ग्राइंड किए थे। अब इसमें बॉयल किए हुए मिलेट डाल देंगे। तीन से चार मिनट इसे और पकाने के बाद इसमें हम क्रश किया हुआ पनीर डालेंगे। थोड़ा सा डालेंगे इसमें हरा धनिया। सब चीज़ों को बहुत ही अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। उसके बाद हम इसके कटलेट्स या टिक्की जो भी आप कहना चाहें बनाना स्टार्ट करेंगे। बाइंडिंग के लिए हमने इसमें कोई आलू नहीं डाले हैं, कोई बेसन नहीं डाला है। तो बस पानी का हाथ लगा के गोल गोल टिक्की बनाते जाइए और तवे पे सेकते जाइए। ये टिक्कीज़ जो हैं थोड़ी सी सॉफ्ट बनती हैं, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। उसी चटनी के साथ जो चटनी हमने इंस्टेंट बनाई थी। स्टार्टिंग में जब आप मिलेट खाना स्टार्ट करेंगे तो हो सकता है कि आपको उनका टेस्ट उतना बढ़िया ना लगे, इसीलिए हम डिफरेंट रेसिपीज़ ट्राई करते हैं ताकि हमारा टेस्ट डेवलप हो सके। इस अनाज में फाइबर बहुत ज़्यादा है, कैल्शियम बहुत ज़्यादा है और भी बहुत सारे ज़रूरी विटामिन्स हैं जो मोस्टली हमारे मील में से मिसिंग रहते हैं।
चलिए अब बनाते हैं जौ की रोटी सब्जियों के साथ। उसके लिए आधा कप पानी लेना है, हल्का सा वो गर्म हो जाए उसके बाद उसमें डाल देंगे हम जौ का आटा एक कप। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। थोड़ा सा मैंने इसमें और डाला ताकि मुझे ज़्यादा चिपचिपा ना लगे। अब अपनी पसंद की ग्रेट की हुई या बहुत बारीक कटी हुई सब्जियाँ इसमें डाल देनी है। मैंने गाजर की है ग्रेट और साथ में थोड़ा सा खीरा डाला है ग्रेट करके। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाला है। हरा धनिया डालेंगे, अजवाइन डाली है, गरम मसाला पाउडर और नमक। अब इसमें एक बूंद भी और पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इन्हीं सब्जियों के मॉइस्चर के साथ ही ये डो रेडी हो जाएगा। तो बस इसके बॉल बनाने हैं हमें और साथ में बटर पेपर लेना है, थोड़ा सा उसके ऊपर ऑयल अप्लाई करना है और हल्के हाथों से रोटी बना लेनी है। इट्स लाइक like जैसे हम मक्की की रोटी बनाते हैं, मतलब मक्की की रोटी मैं हमेशा चकले पे बनाती हूँ, वो भी सूखा आटा लगा के, लेकिन रागी की रोटी भी आप ऐसे ही बना सकते हैं अगर आपको सिर्फ रागी के आटे के साथ बनानी है। तवे पे थोड़ा सा ऑयल लगाना है, पेपर के साथ ही रोटी को तवे पे पलट देना है। थोड़ा सा वेट कीजिए, मतलब कुछ सेकंड्स के लिए, और उसके बाद आप देखेंगे कि पेपर अपने आप रोटी से निकलना स्टार्ट हो जाएगा। दोनों तरफ से सेक लीजिए, उसके बाद चटनी के साथ या फिर दही के साथ आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तीन महीने तक डेली आप millets खा के देखिए, फ़र्क आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए तो ये रामबाण है। ये पांचों मिलेट ग्रोसरी स्टोर पे आपको मिल जाने चाहिए। इन केस अगर नहीं मिलते हैं तो Unpolished Millets का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.